और एक बड़ी खबर उस वक्त की आपको बता दें, जो उस वक्त की बड़ी खबर HARYANA से सामने आ रही है, जहां पर धान घोटाले पर ACS पीके दास का बयान सामने आया है। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के ACS का बयान सामने आया है। धान घोटाले के बाद 90 CRORE की गड़बड़ी हुई है, यह माना है पीके दास ने। राइस मिलर्स को कारण बताओ नोटिस भी भेज दिया गया है और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि फिजिकल वेरिफिकेशन का काम अब पूरा हो चुका है। हमारे साथ हमारे सहयोगी पवन जुड़े हुए हैं तमाम अपडेट के साथ। पवन, क्या कुछ कहा है ACS पीके दास ने, मैं चाहूंगा आप विस्तार से बताएं।
और देखिए, अब जो HARYANA में धान घोटाले के आरोप लगातार विपक्ष लगा रहा था और उसके बीच जो है वो सरकार ने फैसला किया था कि जो मिलर्स हैं, जो RICE MILL है, उनकी फिजिकल वेरिफिकेशन जो है वो करवाई जाएगी।
जी
कितनी खरीद हुई, स्टॉक में उनके पास कितना जो धान है वो उपलब्ध है। इसके बाद जो रिपोर्ट आई है वो तेरह सौ से ज्यादा जो मिल है HARYANA में, उनमें जो पूरी रिपोर्ट सरकार के जो आदेश थे फिजिकल वेरिफिकेशन के, उसके
जी पवन, पवन, पवन रोकेंगे आपको और इसी सवाल के साथ लौटेंगे आपके पास, लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों को सुनवा दें कि पीके दास ने आखिर क्या कुछ कहा है।
It, it would amount to about 90 CRORE. नहीं, ये पैडी हमारा लिया हुआ है, जिसके लिए हमने पैसा दिया हुआ है। इन सभी मिलों को एक शो कॉज नोटिस जारी कर रहा हूं। मैंने फाइल पर ये आदेश दे दिया है कि वो हमें बताएंगे एक कि किस कारण से ये शॉर्टेज उनके यहाँ पाया गया और क्यों ना उनके खिलाफ, अ, जो सिविल लाइबिलिटी है उनका और जो क्रिमिनल लाइबिलिटी है उसके लिए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। उनकी जवाब आने के बाद, उनके जवाब एनालिसिस करने के बाद और हमारे, अ, डिप्टी चीफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर से सलाह करके फिर हम फैसला करेंगे कि किस मिल के खिलाफ किस किस्म की कार्रवाई की जाएगी।
तो ACS पीके दास को आपने सुना, पवन आप ही के पास लौटेंगे, क्या सबसे पहले आप अपनी बात पूरी करेगा?
बिल्कुल, देखिए, अब जो फिजिकल वेरिफिकेशन का काम पूरा हुआ उसके बाद ये आंकड़ा निकल कर आया कि बयालीस हजार पाँच सौ नवासी हजार मीट्रिक टन जो है वो धान जो मिल है जिनमें फिजिकल वेरिफिकेशन हुई है उसमें कम मिला है और नब्बे CRORE के करीब का ये आंकड़ा है जिसमें जो है वो जो घोटाला कहें, गड़बड़ी कहें, जो नब्बे CRORE रुपए के आसपास की हुई है।
जी जी
HARYANA के खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के जो अतिरिक्त मुख्य सचिव हैं पीके दास, उन्होंने ये जानकारी दी है। यानी सरकार ने, महकमे ने ये माना है कि जो फिजिकल वेरिफिकेशन हुई है उसमें धांधली मिली है, स्टॉक में कमी पाई गई है। सबसे ज्यादा जो स्टॉक में कमी मिली है वो कुरुक्षेत्र और करनाल जिले में मिली है। कारण भी यही है कि कुरुक्षेत्र और करनाल जिला जो है वो सबसे ज्यादा धान की खेती करने वाला जो है वो क्षेत्र है, तो यहाँ पर जो RICE MILL है वो ज्यादा है, स्टॉक जो है वो जो कम ज्यादा मिला है वो यहीं पर मिला है। तेरह हजार मीट्रिक टन जो है वो करनाल में और दस हजार मीट्रिक टन जो है वो कुरुक्षेत्र में जो धान का स्टॉक है वो कम पाया गया है। इसी तरीके से अंबाला में, सिरसा, फतेहाबाद में वहां पर भी धान के स्टॉक में कमी मिली है और जो पीके दास है उन्होंने स्पष्ट कहा है कि पहले कारण बताओ नोटिस जो है वो उन मिल मालिकों को भेजा गया है जिनके स्टॉक में की कमी पाई गई है, और उसके साथ साथ जो कार्रवाई है वो तीन तरह की कार्रवाई बनती है।
जी।
पहली कार्रवाई है कि जो उनकी जो सिक्योरिटी है सरकार के पास या जो उनका गारंटर है, जो उनकी पूरी जो सिविल जो लाइबिलिटी है, यानी उनको ब्लैक लिस्ट करना, उनसे वसूली करना, ये जो है वो कार्रवाई है। साथ ही आपराधिक कार्रवाई जो है वो भी बनती है, लेकिन सरकार से मंजूरी के बाद, सरकार से जो है वो चर्चा के बाद इसके ऊपर फैसला किया जाएगा।
हम्म।
लेकिन फिलहाल उन मिल मालिकों को जिनके स्टॉक की कमी मिली है उनको नोटिस जो है वो कारण बताओ भेजा गया है।
जी।
उसके जवाब आने के बाद अगली कार्रवाई जो है वो की जाएगी।
जी। बिल्कुल पवन।
साथ ही पीके दास ने यह भी स्पष्ट कहा है कि अगली बार जो है वो इस तरीके से कोई घोटाला ना हो, गड़बड़ी ना हो, इसको लेकर इंतजाम किए जाएंगे कि मंडी से मिल तक जो पैदावार है धान की उसको कैसे पहुंचाया जाए, उसके इंतजाम के ऊपर सरकार जो है वो कैसे काम कर सकती है।
जी पवन। बिल्कुल। बिल्कुल पवन, जिस तरह से आपने बताया कि ACS पीके दास ने साफ तौर पर यह कहा है कि आगे भी कोशिशें की जाएंगी कि ऐसा धान घोटाला सामने ना आए। पवन, इस तमाम अपडेट्स के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।